इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Zydip-C Lotion दो दवाओं क्लोट्रिमाजोल और बेक्लोमेटासोन से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल फंगस के कारण होने वाले स्किन इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। इनमें एथलीट फुट, दाद, योनि थ्रश और पसीने के दाने जैसे संक्रमण शामिल हैं। क्लोट्रिमाजोल फंगस को मारने और बढ़ने से रोकने का काम करता है, जिससे संक्रमण साफ होता है और लक्षणों से राहत मिलती है। बेक्लोमेटासोन उन रसायनों की रिहाई को रोकता है जो खुजली, लालिमा और सूजन जैसे लक्षण पैदा करते हैं। इसलिए यह दवा इन संक्रमणों के कारण होने वाली सूजन से राहत दिलाती है। आपको इस दवा का उपयोग तब तक करना चाहिए जब तक यह निर्धारित है, भले ही आपके लक्षण गायब हो जाएं, अन्यथा वे वापस आ सकते हैं। आप जिस प्रकार के संक्रमण का इलाज कर रहे हैं उसके आधार पर यह कई सप्ताह हो सकता है। आपकी त्वचा पूरी तरह से ठीक हो जाने के बाद भी लक्षणों को वापस आने से रोकने के लिए आपको इसे कभी-कभी लगाना पड़ सकता है। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधि में करें। इसे अच्छी तरह से हिलाएं और समान रूप से क्षेत्र पर लगाएं। Zydip-C Lotion दो दवाओं का एक मिश्रण है, बेक्लोमेटासोन और क्लोट्रिमाजोल, जो त्वचा के संक्रमण का इलाज करते हैं। बेक्लोमेटासोन एक स्टेरॉइड है जो उन केमिकल मैसेंजर यानी कि प्रोस्टाग्लैंडीन को बनने से रोकता है जो त्वचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं। क्लोट्रिमाजोल एक एंटीफंगल है जो त्वचा पर फंगस को खुद के लिए सुरक्षा कवच बनाने से रोककर उन्हें उनके विकास को रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।